हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। देखिए, वीडियो के रिजल्ट को लेकर अभी काफ़ी दिनों से कोई न्यूज़ नहीं थी, जिसके कारण हम आप लोगों से नहीं मिल पा रहे थे, कोई वीडियो नहीं आ रही थी, क्योंकि फालतू में ही कोई वीडियो बनाना मेरा कोई पर्पज़ नहीं है जब तक आप लोगों के पास, आप लोगों के लिए कोई सटीक जानकारी हमारे पास में नहीं हो। अभी आप लोगों के रिजल्ट को लेकर एक बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है, जिसके अंदर आप लोगों के रिजल्ट के बारे में बताया हुआ है कि कब तक आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जारी किया जा सकता है। इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं आगे वीडियो में। मैं उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, थोड़ी समय पहले ही राधे मीना ने एक ट्वीट करके जानकारी दी है, जिसके अंदर उन्होंने बताया है ग्राम सेवक की भर्ती का जो परिणाम है उसको लेकर आज बोर्ड के अधिकारियों से उनकी बातचीत हुई है। उसके अंदर उन्होंने बताया कि तेरह अप्रैल तक आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जारी किया जा सकता है। काफ़ी डिले किया गया है आप लोगों के रिजल्ट को, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन को लेकर जिस प्रकार के डाउट चल रहे थे, कमेटी भी बैठी थी इसको लेकर। आप सभी लोगों को पता है पिछले दिनों में कुछ न्यूज़ निकल कर आ रही थी इसको लेकर कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, इस पर विचार किया जा रहा है। लेकिन इस खबर के अंदर नॉर्मलाइजेशन के बारे में कोई जानकारी नहीं है। उससे पहले मैंने एक वीडियो बनाकर आप लोगों को बता दिया था कि आप लोगों की वीडियो की वैकेंसी के अंदर नॉर्मलाइजेशन नहीं होने वाला है, रो मार्क्स के आधार पर ही आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है। तो तेरह अप्रैल को एक संभावित तिथि बताई जा रही है। राधे मीना के द्वारा बोर्ड के अधिकारियों से बातचीत करके इन्होंने ये बताया कि तेरह अप्रैल तक आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। साथ ही साथ आप लोग इसके अंदर देख सकते हैं, सभी लोग पूछ रहे थे कि कितने अभ्यर्थी जो है वो उनको पास किया जा रहा है। तो इष्टतम स्कोर एक बताया जा रहा है कि एक किसी इष्टतम स्कोर तक लगभग एक लाख अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा, जिसके अंदर एक लाख अभ्यर्थियों के रोल नंबर आ जाएंगे। उतना कट ऑफ ऑटोमेटिकली जारी कर दिया जाएगा कि इस कट ऑफ के नीचे जितने भी अभ्यर्थी हैं, ऊपर जिसके जितने भी अभ्यर्थी हैं उनको हम इस वैकेंसी के अंदर लेने वाले हैं। मुख्य परीक्षा के अंदर उनका सिलेक्शन होने वाला है। मुख्य परीक्षा की डेट भी इन्होंने थोड़ा सा हिंट दे दिया है कि दो या नौ जुलाई को आप लोगों की एक ही दिन आप लोगों की एग्जाम होगी, या तो दो जुलाई को होगी या फिर नौ जुलाई को आप लोगों को एग्जाम करवाई जा सकती है। उसके बारे में अभी प्रोसेस चल रहा है। उसकी जो डेट है आप लोगों को बीस से लेकर बाईस अप्रैल तक कभी भी आप लोगों को बताई जा सकती है। तो ये आप लोगों के रिजल्ट को लेकर एक थोड़ी सी छोटी सी अपडेट थी, सोचा आप लोगों को बता दिया जाए, क्योंकि आप लोग काफ़ी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं इस चीज़ का। मुझे हालांकि पूरा विश्वास है कि आप लोग अपनी तैयारी को अच्छे से कर रहे होंगे। आप लोगों के सामने राजस्थान पुलिस की भी है वैकेंसी, साथ साथ वीडियो मेंस की आप लोग तैयारी कर रहे हो, तो इसके लिए भी आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। अच्छे से अपनी तैयारी करिए, जब भी रिजल्ट आएगा आप सभी लोगों को पता है कि आपके अच्छे नंबर बन रहे हैं, तो निश्चित तौर पर आप लोगों का सिलेक्शन होगा। इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहता है तो निश्चित कमेंट करिए, मैं आप लोगों को हर कमेंट का जवाब देने के लिए तैयार बैठा हूं। कोई भी सवाल डाउट आप लोगों का है तो कमेंट करिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। Thank you.